Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे सात अप्रैल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस लेसन में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। आफ्टर देन आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको मिलेगा नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहाँ आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को, और साथ ही साइड में जो बेल आइकन होगा नीचे उस पर का, उससे भी आप ज़रूर दबा लीजिएगा। इससे आपको जो आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोज़ है वो यहाँ पे मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। देखिए क्वेश्चन था कल की क्विज का, फीफा विश्व कप 2022 का आयोजन कौन सा देश करेगा? सही आंसर था आपका कतर। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा इसको। 2022 वाला फीफा कहाँ होगा? कतर के अंदर होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आज का, हाल ही में निम्न में से किसने विश्व बैंक के तेरहवें अध्यक्ष के रूप में शपथ ली है? सही आंसर होगा आपका डेविड मालपास। देखिए वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है, विश्व बैंक के जो तेरहवें अध्यक्ष के रूप में शपथ ली है वो कौन है? डेविड मालपास है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए जो डेविड मालपास है ये वर्तमान में अमेरिकी वित्त मंत्रालय के उप मंत्री हैं, ठीक है, जिन्होंने इस पद पर शपथ ली है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो इन्होंने स्थान लिया है जिम योंग किम का। इससे पहले इसके अध्यक्ष कौन थे विश्व बैंक के? जिम योंग किम थे, और अब बन गए हैं डेविड मालपास। कार्यकाल की अगर मैं बात करता हूँ तो इनका कार्यकाल रहेगा पाँच साल का, इनका जो है ये कार्यकाल रहेगा, ठीक है, इस पद पर रहेंगे। चलिए यहाँ पे हम बात थोड़ा सा कर लेते हैं विश्व बैंक की, ठीक है। तो विश्व बैंक से जो क्वेश्चन मेनली बनता है एग्जाम में वो होता है इसका हेडक्वार्टर। तो ध्यान रखिएगा इसका हेडक्वार्टर है कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी के अंदर, ठीक है। देखिए विश्व बैंक जो है एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय बैंक, मतलब कि ये विभिन्न देशों के जो बैंक होते हैं उनको लोन उपलब्ध करवाता है, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखें। उसके बाद में अगर मैं बात करता हूँ तो इसकी स्थापना की गई थी या इसको फाउंड किया गया था 1944 के अंदर। और जो है एक चीज़ और आप ध्यान रख लीजिएगा, देखिए जितने भी जो अब तक ये तेरह अध्यक्ष बने हैं इस विश्व बैंक के, ये सारे के सारे अमेरिकी अध्यक्ष बने हैं, ये चीज़ भी आप ध्यान रख लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। निम्न में से किसे भारतीय उद्योग परिषद सीआईआई का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो आपका सही आंसर होगा जो विक्रम किर्लोस्कर है, ये सी आई सी आई आई के नए अध्यक्ष के रूप में चुने गए, ठीक है। भारतीय उद्योग परिषद, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो जो इससे पहले इस पद पर थे वो थे राकेश भारती, ठीक है, राकेश भारती इस पद पर इससे पहले थे और अब कौन बन गए हैं? विक्रम किर्लोस्कर।
यहाँ पे एक चीज़ और आप ध्यान रख लीजिएगा, इसी के साथ जो उपाध्यक्ष चुने गए हैं वो चुने गए हैं टीवी नरेंद्रन। टीवी नरेंद्रन जो है उपाध्यक्ष चुने हैं और अध्यक्ष चुने हैं विक्रम किर्लोस्कर। देखिए यहाँ अगर हम बात करते हैं सीआईआई के बारे में थोड़ा सा, सीआईआई जिसको फुल फॉर्म हिंदी में होता है भारतीय उद्योग परिषद और इंग्लिश में इसको कहते हैं, जो इसका इंग्लिश फुल फॉर्म होता है वो होता है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, इंग्लिश में। एक तरीके से ये एक गैर लाभकारी व्यापारिक संगठन है जो देश के अंदर जितना भी जो उद्योग प्रबंधन से संबंधित जो काम काज होता है उसके जो है ये संभालता है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर आप ध्यान रख सकते हैं, दिल्ली में जो है इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं अपना। हाल ही लक्ष्मी विलास बैंक का विलय किस वित्तीय संस्थान में हो गया है? सही आंसर आपका इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस में इस बैंक का विलय हो चुका है, लक्ष्मी विलास बैंक का, ठीक है। देखिए जो लक्ष्मी विलास बैंक है एक निजी बैंक है जिसकी स्थापना 1926 में की गई थी और स्थापना की गई थी जो गरूर ग्रुप है उसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। अगर यहाँ पे इंडियन बुल्स की मैं बात करता हूँ तो एक यहाँ पे ये फाइनेंशियल संस्था है भारत की जिसकी स्थापना की गई थी 2000 के अंदर, सन 2000 में इसकी जो है इसको फाउंड किया गया था और जो जो इसके संस्थापक है वो है समीर गहलोत इसके संस्थापक है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम के अंदर है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। देखिए गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में नाम दर्ज कराने के लिए 4700 महिलाओं ने एक साथ कोनयाक नृत्य किया है। यह नृत्य किस राज्य का है? एक चीज़ तो ये यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जो कोन्याक डांस है ये किस राज्य से संबंधित है, ठीक है, ये चीज़ हमारे लिए। तो ये है नागालैंड का, जो नागालैंड की जो जनजाति है उसी के द्वारा ये नृत्य किया जाता है। तो ये चीज़ ज़रूर आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे और आपको ध्यान रख लेना है, ये इन्होंने जो है एक साथ गिनीज बुक में इसको जो है दर्ज कराने के लिए एक साथ 4700 महिलाओं ने ये अभी हाल ही में नृत्य किया था, ठीक है। नागालैंड की यहाँ पे हमने बात की है तो देखिए सीएम यहाँ के कौन है वर्तमान में, नेफ्यू रियो। नेफ्यू रियो यहाँ के सीएम है और जो गवर्नर है वो है पद्मनाभा जो आचार्य है, पद्मनाभा आचार्य, वो यहाँ के वर्तमान में गवर्नर है। कैपिटल है कोहिमा, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही किस दिन को राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाया गया है? सही आंसर होगा आपका 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्र दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया गया है, जो कि मतलब कि मनाया जा रहा है 1964 से, 1964 से मनाया जा रहा है और हाल ही इसको 5 अप्रैल को मनाया गया है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा यहाँ पे बात करते हैं तो इसका मनाने का मकसद क्या है। देखिए इसका मनाने का मकसद यही है कि जो अंतर महाद्वीपीय जो व्यापार है, साथ ही जो वैश्विक अर्थव्यवस्था है उसको बढ़ावा देने के लिए भारत द्वारा ये सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है। सिंपल सी लैंग्वेज में एक तरीके से मतलब कि जो समुद्री व्यापार है उसको बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अगला है अपना, निम्न में से किस कंपनी द्वारा दुनिया का पहला 5G स्मार्टफोन लॉन्च किया गया है? ठीक है, तो सही आंसर होगा आपका सैमसंग ने ये लॉन्च किया है, एस टेन, ठीक है, एस टेन नाम है उसका। और अगर मैं बात करता हूँ तो सैमसंग जो है ये एक कोरियन कंपनी है, ठीक है, जिसने हाल ही में दक्षिणी कोरिया में ही इस स्मार्टफोन का जो है लॉन्चिंग किया है। जैसा कि आपको पता हो, पिछले हमने वीडियो में बात की थी कि हाल ही में जो दक्षिणी कोरिया है वो दुनिया का पहला देश बन गया है फाइव जी लॉन्च करने वाला, और वहीं पे जो सैमसंग है ये पहली कंपनी बन गई है फाइव जी मोबाइल लॉन्च करने वाली, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पे देखिए फाइव जी के बारे में वैसे आप सभी जानते होंगे, एक तो एक तरीके से ये जो है फिफ्थ जनरेशन टेक्नोलॉजी है इंटरनेट की, ठीक है, जिसमें जो जैसे कि हम यूज़ कर रहे हैं अभी वर्तमान में फोर जी, ठीक है, और ये फोर जी का ही लेटेस्ट वर्जन है फाइव जी, जिसका मेन जो मतलब कि डिफरेंस है वो यही है स्पीड का, ठीक है, जिससे कि यहाँ पे हम स्पीड जो अभी फोर जी के अंदर रिसीव कर रहे हैं उसका लगभग दस गुना फास्टर होगा ये फाइव जी, ठीक है, ये यहाँ पे मेन इसका डिफरेंस है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं अपना। फीफा कार्यकारी परिषद के सदस्य के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? सही आंसर होगा प्रफुल्ल पटेल। प्रफुल्ल पटेल को जो है हाल ही में फीफा कार्यकारी परिषद का नया सदस्य चुना गया है और ये पहले भारतीय हैं इसके सदस्य बनने वाले। देखिए जो प्रफुल्ल पटेल है इनकी मैं बात करूँ तो ये वर्तमान में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष भी है। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। वर्तमान में जो अखिल भारतीय फुटबॉल संघ है उसके अध्यक्ष कौन है? प्रफुल्ल पटेल है, ठीक है। फीफा के बारे में थोड़ा सा हम बात करें तो फीफा के बारे में हमने कल भी वीडियो में डिस्कस किया था। एक तरीके से एक अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल फेडरेशन होता है जो जितने भी जो इंटरनेशनल लेवल के जो फुटबॉल मैचेज होते हैं उनका आयोजन इसी के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसका हेड हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है एग्जाम में, तो ज्यूरिक जो है इसका हेडक्वार्टर है, ज्यूरिक स्विट्जरलैंड, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद में देखिए एक और पॉइंट यहाँ से जो एग्जाम में पूछा जाता है वो पूछा जाता है फीफा 2022 या फिर नेक्स्ट फीफा कहाँ होगा या फिर कब होगा, किस देश के द्वारा होस्ट किया जाएगा। तो 2022 में होगा नेक्स्ट फीफा, जैसे कि हमने टॉप आज की क्विज में देखा था, ठीक है, और ये कतर में होगा, ठीक है। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, निम्न में से किसे भारत का पहला कार्बन पॉजिटिव टैग दिया गया है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सही आंसर होगा फेयेंग गाँव। फेयेंग गाँव कहाँ स्थित है? ये है मणिपुर का जो इम्फाल है वहीं पर ये फेयेंग गांव स्थित है, जिसको हाल ही में पहला कार्बन पॉजिटिव टैग दिया गया है भारत का, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये कार्बन पॉजिटिव टैग होता क्या है इसके बारे में थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं। तो देखिए ये सिंपल लैंग्वेज अगर मैं बात करता हूँ तो यदि कोई भी व्यक्ति या फिर कोई जो है जितना कार्बन उत्सर्जित करता है या फिर जिसके द्वारा जितना कार्बन उत्सर्जित किया जाता है उससे कहीं ज़्यादा वह अगर उसको मतलब कि निकालता है तो उसी को जो है कार्बन प्लस नाम दिया जाता है, ठीक है, सी प्लस, ठीक है।
तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इससे बेनिफिट या फिर इससे क्या मतलब होगा, ठीक है। तो इसका जो मेन बेनिफिट होता है वो होता है जो ग्रीन हाउस से जो मतलब कि जो गैसेज होती है उसको मतलब कि उसके प्रभाव को कम करना, साथ ही जो जलवायु परिवर्तन होता है उसमें कमी लाने का जो है इसका मेन कार्य होता है, ठीक है। उसके बाद में देखिए यहाँ पे हमने फेंग गांव कहाँ है, मणिपुर के अंदर है, और मणिपुर की बात की है तो ज़रूर यहाँ से मणिपुर के क्वेश्चन देख लेते हैं थोड़े से। कैपिटल जो है मणिपुर की वो कौन सी है, इम्फाल है, ठीक है। और जो यहाँ की मतलब कि वर्तमान में जो मतलब कि सीएम है, ठीक है, वो कौन है, एन वीरेंद्र सिंह, ठीक है। और जो गवर्नर है वो कौन है, नजमा हेपतुल्ला गवर्नर है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए अपना, निम्न में से किसे जम्मू कश्मीर चुनाव आयोग का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा सना दुआ। सना दुआ जम्मू कश्मीर चुनाव आयोग की नई ब्रांड एम्बेसडर चुनी गई है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा, देखिए जो सना दुआ है ये फेमिना मिस इंडिया 2017 की रनर अप रही है, ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। 2017 का जो मिस फेमिना मिस इंडिया हुआ था उसका रनर अप में कौन रही थी, सना दुआ ही रही थी, ठीक है। और इसी के साथ यहाँ पे एक एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया है, जो जम्मू कश्मीर में जो चुनाव है उनको प्रमोट करने के लिए, लोगों को मतदान के लिए जागरूक करने के लिए एक सलूहत नाम का एक मोबाइल एप्लीकेशन भी जम्मू कश्मीर में हाल ही में लॉन्च किया गया है, तो ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं अपना। मास्को स्टॉक एक्सचेंज मॉक्स के साथ समझौता करने वाला पहला भारतीय स्टॉक एक्सचेंज कौन सा बन गया है? सही आंसर होगा मुंबई स्टॉक एक्सचेंज, जिसको शॉर्ट में बीएसई कहते हैं, ठीक है। ये मोक्स के साथ समझौता करने वाला पहला स्टॉक एक्सचेंज बन गया है। देखिए यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बीएसई की। बीएसई जो है ये एशिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज था, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जो कहाँ पे स्थित है, मुंबई के अंदर स्थित है, ठीक है। और इसकी स्थापना की गई थी 1875 में, 1875 में जो है स्टॉक इस एक्सचेंज को जो है स्थापित किया गया था। और ये दुनिया का 10वां सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं। हाल ही किस भारतीय अभिनेता को यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ लंदन द्वारा डायरेक्ट डॉक्टरेट की उपाधि दी गई है? यहाँ पे देखिए लंदन है, इसको थोड़ा सा जो है आप करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये जो उपाधि दी गई है डॉक्टरेट की, ये दी गई है शाहरुख खान को, ठीक है, जो बॉलीवुड अभिनेता है, इसी को ये उपाधि दी गई है लंदन यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ के द्वारा, ठीक है। उसके बाद में देखिए आज की जो क्विज है इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। तो देखिए क्वेश्चन है, निम्न में से किसे चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है? आंसर जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, इसका आंसर आप डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो गाइस आज की ये current affair I hope video आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में लिए, अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching us, धन्यवाद।